तो stree 2 movie अपने रिलीज के टाइम से box office के एक के बाद एक रिकॉर्ड तोड़ते जा रहा है and even world wide box office collection में साढ़े छह सौ करोड़ का मार्क भी पार कर लिया है। और ये काफी बड़ी बात है because ये माइलस्टोन अचीव करने में काफी सारे बड़े बड़े ए लिस्ट एक्टर्स के फिल्मों के पसीने छूट जाते हैं एंड फिर भी वो ये माइलस्टोन अचीव नहीं कर पाते। और अपने इसी स्ट्रॉन्ग box office numbers की वजह से stree 2 movie बन चुकी है इस साल की second highest grossing Indian film and highest grossing Bollywood film. तो stree 2 movie के magnum of success and in general horror comedy universe के सक्सेस के पीछे जिनका हाथ है एंड जिन्होंने ये प्रूव करके बताया कि बड़ी फिल्म बनाने के लिए बड़ी स्टार कास्ट एंड बड़े बजट की जरूरत नहीं होती, बल्कि अच्छे एक्टर्स एंड अच्छी स्टोरी के साथ आप मॉडरेट बजट पर भी एक बड़ी फिल्म बना सकते हो। तो आज हम इन तीन हस्तियों के बारे में बात करने वाले हैं जिन्होंने बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउस को ये सोचने में मजबूर कर दिया है कि हम क्या गलत कर रहे हैं। तो इस Horror Comedy Universe के एग्जिस्टेंस के पीछे जिसका सबसे बड़ा हाथ है वो है dinesh vijan. Because अगर उन्होंने इस आइडिया पर बिलीव नहीं किया होता कि Horror Comedy Universe जैसा भी कुछ वर्क कर सकता है तो आज maddock supernatural universe का कोई नामो निशान नहीं होता। अब आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैं dinesh vijan की इतनी तारीफ क्यों कर रहा हूँ। तो dinesh vijan बेसिकली प्रोड्यूसर है Horror Comedy Universe के सारी फिल्मों के, चाहे वो स्त्री हो, भेड़िया हो, munjya हो या फिर stree 2. एंड दिनेश ने इन फिल्मों को maddock films के बैनर के अंदर प्रोड्यूस किया है, जिस वजह से इस Horror Comedy Universe का ऑफिशियल नेम है maddock super natural universe. और आप लोगों ने Horror Comedy Universe की फिल्मों के अलावा भी maddock films के कई सारी फिल्में देखी होंगी, जैसे हिंदी मीडियम, लुका छुपी, बदलापुर, मिमी, शिद्दत एंड और भी कई सारे फिल्में हैं। तो maddock films के बारे में हम आगे बात करेंगे, बट उससे पहले dinesh vijan की लाइफ की थोड़ी बैक स्टोरी जान लेते हैं। Because as such Dinesh का कोई फिल्मी बैकग्राउंड नहीं है, बट स्टिल उन्होंने खुद को स्टैब्लिश किया इंडस्ट्री में, जिस वजह से उनकी स्टोरी काफी इंटरेस्टिंग है। क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री में एंटर करने से पहले दिनेश बैंक में जॉब करते थे एंड उनकी लाइफ देखा जाए तो काइंड ऑफ वेल सेटल ही थी, बट समवेयर दिनेश हैप्पी नहीं थे अपने करंट लाइफ स्टाइल से, जिस वजह से 2004 में दिनेश ने एक काफी बोल्ड स्टेप लिया अपनी वेल सेटल्ड बैंक की जॉब को क्विट करने का, उनके अंदर फिल्म मेकिंग को लेकर जो पैशन था उसको परस्यू करने के लिए। एंड जब दिनेश ने डिसीजन लिया था तब वो सिर्फ 23 इयर्स के थे एंड उस एज में अपनी वेल सेटल्ड जॉब को छोड़कर एक ऐसे इंडस्ट्री में एंटर करना जिसमें कोई अश्योरिटी नहीं है कि आज आपके पास काम है तो कल भी आपको काम मिलेगा या फिर नहीं, और उसमें भी अगर आपके पास बड़ा इन्फ्लुएंस एंड बड़े कॉन्टैक्ट्स नहीं है इंडस्ट्री के, तो आपके लिए इंडस्ट्री में सर्वाइव करना और ज्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। Because हर साल कितने सारे लोग आते हैं एक्टर डायरेक्टर बनने के सपने को लेकर, बट उनमें से कुछ के ही सपने सच हो पाते हैं और उन्हीं में से एक dinesh vijan भी है। बट दिनेश का पाथ थोड़ा अलग था, because जहाँ मेजोरिटी ऑफ लोग एक्टर डायरेक्टर बनने के एम्बिशन के साथ शुरुआत करते हैं, वहीं दिनेश ने अपने करियर की शुरुआत एज अ प्रोड्यूसर की। तो सबसे पहली फिल्म जिसका हिस्सा थे दिनेश एज अ प्रोड्यूसर वो थी 2005 की फिल्म बीइंग साइरस। इस फिल्म के लीड थे सैफ अली खान एंड ये film kind of odd man out वाली फिल्म थी because इस फिल्म को इंग्लिश में बनाया गया था।
Of one thing. If I wanted.
तो इस फिल्म ने 4 करोड़ के बजट के अगेंस्ट 6.5 करोड़ का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन किया था एंड ये फिल्म एक कमर्शियल फेलियर रही थी। इसके बाद 2008 में दिनेश ने एक और फिल्म प्रोड्यूस की थी जो कि थी हाईजैक एंड ये भी एक box office failure रही। तो अपने करियर के इनिशियल ईयर्स में ही दिनेश को दो back to back failure face करने पड़े, बट स्टिल दिनेश ने गिव अप नहीं किया एंड फिर से एक बार सैफ अली खान के साथ कोलैबोरेट किया इम्तियाज अली की 2009 की लव आजकल मूवी को प्रोड्यूस करके। एंड फाइनली जिस चीज का दिनेश पिछले 3 साल से वेट कर रहे थे, एक box office commercial success देखने का, वो उन्हें लव आजकल मूवी के साथ देखने मिला because film ने 35 सीआर के कलेक्शन के अगेंस्ट 120 सीआर का कलेक्शन किया था। सो लव आजकल मूवी के कमर्शियल सक्सेस के बाद dinesh vijan के लिए पीछे मुड़कर देखने के लिए कुछ भी नहीं था एंड फिर वो एक के बाद एक फिल्म प्रोड्यूस करते गए। लव आजकल मूवी के कमर्शियल सक्सेस के बाद dinesh vijan ने तीन और कोलैबोरेशन किए back to back Saif Ali Khan के साथ, जो थे Agent Vinod, Cocktail and Go Goa Gone, जिसमें से एजेंट विनोद box office पे फ्लॉप रही थी। Cocktail was a commercial hit and Go Goa Gone ने भी डिसेंट कलेक्शन कर ही लिया था। इवन गो गोवा गॉन का सीक्वल लाने का भी प्लान था मेकर्स का, बट फिल्म के director Raj and DK and dinesh vijan के बीच में कुछ फाइनेंशियल कॉन्फ्लिक्ट हुए, जिस वजह से उन्होंने इस प्लान को ड्रॉप कर दिया। फिर ये 2014 में dinesh vijan ने अपना इंडिविजुअल प्रोडक्शन हाउस स्टार्ट किया maddock films के नाम से, एंड आज के टाइम में maddock films one of the highest profit making production house में से एक है। सिर्फ maddock films कुछ भी बड़े कैनवस पे करने की ट्राई नहीं करती, बल्कि छोटे कैनवस पे ग्राउंडेड स्टोरी के साथ तबाही मचा देते हैं box office पर, जिसका लेटेस्ट एग्जाम्पल ही stree 2 movie है, क्योंकि फिल्म 50 करोड़ के बजट पे बनी थी एंड आज के टाइम में world wide box office collection देखा जाए तो फिल्म ने 650 करोड़ पार कर दी है। देखो stree 2 के साथ जो हुआ है वो किसी मिरेकल से कम नहीं है, क्योंकि ये तो सबको पता था कि stree 2 movie एक कमर्शियल सक्सेस होने वाली है, बट इतने बड़े स्केल पे होगी इसका किसी को आइडिया नहीं था। इवन मेकर्स ने भी ये चीज इमेजिन नहीं किया होगा कि stree 2 movie 650 करोड़ का कलेक्शन कर लेगी। अभी जो stree 2 movie के साथ हो रहा है वो पिछले साल पठान मूवी के साथ हुआ था। लाइक सबको आइडिया था कि पठान मूवी एक कमर्शियल सक्सेस होने वाली है, बट फिल्म 1000 करोड़ कमा लेगी ये किसी ने सोचा नहीं था, क्योंकि इससे पहले शाहरुख खान की किसी भी फिल्म ने 1000 करोड़ का कलेक्शन नहीं किया था एंड ना ही स्पाई यूनिवर्स की किसी फिल्म ने 1000 करोड़ का कलेक्शन किया था। इस वजह से पठान मूवी के जो box office number थे वो काफी सरप्राइजिंग थे। अब stree 2 movie 1000 करोड़ का कलेक्शन कर पाएगी या नहीं ये थोड़ा डाउटेबल है, क्योंकि पठान मूवी का वीक वन का नेट कलेक्शन था 364.15 सीआर, वहीं stree 2 का वीक वन का कलेक्शन था 291.65 सीआर, और ये मैं इंडिया के नेट कलेक्शन की बात कर रहा हूँ। बट वीक टू की स्टोरी काफी चेंज है, जहां पठान मूवी ने वीक टू में कलेक्ट किया था 94.75 सीआर का नेट कलेक्शन, वहीं stree 2 का वीक टू का नेट इंडिया कलेक्शन है 141.40 सीआर। एंड वीक टू के बाद से अगर आप डे वाइज कलेक्शन देखोगे तो stree 2 लीड कर रहा है पठान के कंपैरिजन में, तो इसमें कोई डाउट नहीं कि stree 2 movie Pathaan movie का इंडिया का नेट कलेक्शन बीट कर देगा। But still stree 2 movie के लिए 1000 करोड़ का माइलस्टोन अचीव करना टफ है, क्योंकि ओवरसीज मार्केट में स्त्री मूवी का डोमिनेंस पठान मूवी जैसा नहीं है, क्योंकि पठान मूवी के लिए लगभग 400 करोड़ का कलेक्शन ओवरसीज से आया था, वहीं स्त्री मूवी अब तक सिर्फ 100 करोड़ कर पाई है। तो इस वजह से stree 2 movie के लिए 1000 करोड़ का कलेक्शन अचीव करना चैलेंजिंग है। एंड अगर stree 2 movie 1000 करोड़ का कलेक्शन नहीं भी कर पाती है तब भी maddock films मेजर मार्जिन के साथ प्रॉफिट में होने वाले हैं, क्योंकि फिल्म ने ऑलरेडी बजट के 10 गुना ज्यादा कलेक्शन कर लिया है। और ये चीज मैं हाईलाइट करना चाहूंगा कि यही maddock films की स्पेशलिटी है कि वो अपने फिल्मों को काफी मॉडरेट बजट में बनाते हैं, जिस वजह से उनकी फिल्मों के लिए ब्रेक इवन अचीव करके प्रॉफिटेबल बनने में ज्यादा टाइम नहीं लगता। लाइक stree 2 movie अगर 200 करोड़ ही कमाती तब भी मेकर्स प्रॉफिट में होते। एंड अगर मैं आपको एक रफ फिगर बताऊं कि maddock films की जितने भी मूवी अब तक थिएटर में रिलीज हुई है उन सबको बनाने के लिए जितना इन्वेस्टमेंट लगा है वो लगभग 600 करोड़ है। हम फिर भी 650 करोड़ कंसिडर करेंगे जितना stree 2 movie ने अकेले कलेक्ट कर लिया है। और अगर कंबाइंड box office collection की बात करें तो वो नंबर 2200 करोड़ है।
एंड 2014 से अब तक maddock films की 17 फिल्में थिएटर में रिलीज हुई है। तो अगर एवरेज निकाले तो पर फिल्म इनका इन्वेस्टमेंट 38 सीआर का है। वहीं box office collection का एवरेज है 129 सीआर। अब I know कि इसमें मेजर कंट्रीब्यूशन stree 2 movie का है, तो अगर stree 2 movie का कलेक्शन निकाल भी दे तब भी पर फिल्म का box office collection का एवरेज 96 सीआर का है, जो कि बजट के टू टाइम से ज्यादा है। तो इससे आपको इस बात का अंदाजा लग ही चुका होगा कि Maddock films as a production house कितनी प्रॉफिटेबल है। I know कि पूरा का पूरा पैसा प्रोडक्शन हाउस को नहीं मिलता, इसमें काफी लोगों के हिस्से होते हैं एंड काफी डिडक्शन होते हैं, बट स्टिल इससे आइडिया लग जाता है कि प्रोडक्शन हाउस प्रॉफिट में है। So as a producer Dinesh Vijan काफी स्मार्ट है कि किन प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना है एंड कितना इन्वेस्ट करना है, वो ये चीज काफी वाइजली करते हैं। अब dinesh vijan की बात कर ही रहे हैं तो dinesh vijan ने maddock films के बैनर के अंदर फिल्म को प्रोड्यूस करने के अलावा एक फिल्म डायरेक्ट भी की है, जो कि 2017 की मूवी राबता। एंड ये फिल्म box office perspective से एक फेलियर थी और इसके बाद अब तक dinesh vijan ने कोई और फिल्म डायरेक्ट नहीं की। तो राबता dinesh vijan की फर्स्ट एंड लास्ट फिल्म बनकर रह चुकी है till date as a director. तो अब बात करते हैं amar kaushik के बारे में, जो कि dinesh vijan के बाद horror comedy universe के success के पीछे के एक और रीजन है। सो amar kaushik Arunachal Pradesh से बिलोंग करते हैं। वहीं अमर के डैड एक फॉरेस्ट रेंजर है एंड उनकी मॉम एक स्कूल टीचर है। So just like dinesh vijan, amar kaushik का भी कोई फिल्मी बैकग्राउंड नहीं है। तो amar kaushik जब 10 साल के थे उनकी पूरी फैमिली मूव हुई कानपुर उत्तर प्रदेश, वहीं पे उन्होंने अपनी आगे की स्टडी कंप्लीट की। फिर दिल्ली जाकर अमर ने मास कम्युनिकेशन में अपनी डिग्री कंप्लीट की। फिर 2006 में amar kaushik आते हैं सपनों की नगरी मुंबई में, जहां वो अपने साथ अपने फिल्म मेकर बनने के सपने को लेकर आए थे। सो अपने करियर के अर्ली डेज में amar kaushik ने काफी सारी फिल्मों में एज अ असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया, जिसमें no one kill Jessica and sorry bhai जैसी फिल्में शामिल है। तो एज अ असिस्टेंट डायरेक्टर काम करके amar kaushik ने काफी एक्सपीरियंस लिया एंड फिल्म मेकिंग की स्किल सीखे। एंड 2017 में amar kaushik ने अपनी पहली शॉर्ट फिल्म डायरेक्ट की, जिसका टाइटल था आभा, और ये शॉर्ट फिल्म बेस्ड थी उनकी मदर की स्टोरी के ऊपर। एंड इस शॉर्ट फिल्म को टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्ट में स्क्रीन किया गया था। साथ ही साथ इस शॉर्ट फिल्म को 2017 के बर्लिन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में स्पेशल जूरी प्राइज मिला है फॉर बेस्ट शॉर्ट फिल्म। फिर ईयर 2018 में amar kaushik को अपना सबसे बड़ा ब्रेक मिला stree मूवी को डायरेक्ट करने का, और amar kaushik ने इस चांस को अपनी पूरी जी जान लगाकर यूटिलाइज किया एंड एक अच्छी फिल्म ऑडियंस के सामने प्रेजेंट की। और ये चीज नोट करने वाली है कि amar kaushik जब stree मूवी को डायरेक्ट कर रहे थे तब वो एज अ न्यू कमर थे इंडस्ट्री में, तब dinesh vijan ने उन पर बिलीव किया एंड उन्हें stree मूवी डायरेक्ट करने का चांस दिया। और ये फर्स्ट टाइम नहीं है जब dinesh vijan किसी न्यू कमर के साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं, क्योंकि इससे पहले भी dinesh vijan ने न्यू कमर्स पर बिलीव दिखाया है। और ये चीज मैं इसीलिए हाईलाइट कर रहा हूँ because new comers पे अपना बेट लेना अपने आप में काफी बड़ा रिस्क होता है। ऑन द सेम पेज जब तक न्यू कमर्स को चांस भी नहीं मिलेगा तो अपने पोटेंशियल को कैसे प्रेजेंट करेंगे वो। तो stree मूवी के success के बाद maddock films ने amar kaushik को एक और फिल्म ऑफर की डायरेक्ट करने के लिए, जो थी 2019 की बाला, एंड वो फिल्म भी एक कमर्शियल success रही। तो अपने करियर के स्टार्ट में ही amar kaushik ने बैक टू बैक दो कमर्शियल हिट देने के बाद खुद के पोटेंशियल को शोकेस कर दिया एंड खुद को स्टैब्लिश कर लिया था इंडस्ट्री में। फिर इसके बाद ईयर 2022 में amar kaushik ने bhediya मूवी को डायरेक्ट किया। अब bhediya मूवी में हैवी वर्क होने वाला था वीएफएक्स का, वहीं amar kaushik को वीएफएक्स का ज्यादा नॉलेज नहीं था, तो इसीलिए amar kaushik ने ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन किए वीएफएक्स सीखने के लिए, क्योंकि उन्हें stree मूवी के टाइम पे भी काफी सारी चीजें करनी थी, बट वो वीएफएक्स की वजह से लिमिटेड थे। बट bhediya मूवी के लिए amar kaushik ने वीएफएक्स सीखा सो that वो नॉलेज गैप ना रहे। एंड ये चीज amar kaushik की सिंसियरिटी एंड डेडिकेशन दिखाता है कि वो अपने फिल्मों को लेकर कितने डेडिकेटेड है। टिल डेट amar kaushik ने चार फिल्म डायरेक्ट की है एंड वो चारों की चारों कमर्शियल हिट रही है। सो अब बात करते हैं horror comedy universe के success के पीछे के अगले रीजन के बारे में, जो कि है आदित्य सरपोतदार। तो जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों को मैं बता दूं, इन्होंने munjya मूवी डायरेक्ट की है। तो Aditya Sarpotdar primarily Marathi film director है एंड ये फिल्मी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं। मराठी इंडस्ट्री में इनके मेजर रिमार्केबल वर्क है क्लासमेट्स, माउली, and zombie Wali. And Munjya इनकी पहली हिंदी फिल्म नहीं थी, इससे पहले भी इन्होंने हिंदी फिल्म डायरेक्ट की है। इवन इसी साल इनकी दो हिंदी फिल्म रिलीज हुई है एज अ डायरेक्टर, वो है मुंजिया एंड काकुड़ा। और रिपोर्ट्स ऐसे भी है कि Horror Comedy Universe की upcoming film vampires of vijaynagar को यही डायरेक्ट कर रहे हैं। तो ये थे वो तीन चेहरे जो कि Horror Comedy Universe या फिर हम कहें maddock supernatural universe के सक्सेस के पीछे के रीजन है। अब आप लोग कुछ कहो उससे पहले ही मैं कहना चाहूंगा कि सिर्फ ये तीन नहीं बल्कि पूरी स्टार कास्ट एंड पूरी टीम को क्रेडिट जाता है maddock supernatural universe के सक्सेस के लिए, because complete team work and सबके कॉन्ट्रीब्यूशन के बिना ये चीज पॉसिबल नहीं था। सो, बात कर लेते हैं सिनेमैटिक यूनिवर्स के फ्यूचर के बारे में। तो जैसे अपडेट्स मिले उस बेसिस पे इनके अपकमिंग films के लाइनअप में bhediya 2 है, vampires of vijaynagar है एंड stree 3 है। इन फिल्मों के अलावा और भी फिल्में आने वाली है सिनेमैटिक यूनिवर्स की, बट उसको लेके कोई ऑफिशियल अपडेट या फिर ऑफिशियल सोर्स से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है। सिर्फ रूमर्स है कि भेड़िया वर्सेस वैम्पायर भी हमें देखने मिलेगा एंड munjya 2 भी। munjya 2 तो डेफिनेटली आएगा मुंजिया के सक्सेस के बाद, बट कब आएगा उसका कोई पता नहीं, तो हमें वेट करना पड़ेगा। बाकी that's all for day and आप लोगों का क्या ओपिनियन है इस पूरे सिनेमैटिक यूनिवर्स को लेके कमेंट में जरूर शेयर करना, और मैं आपसे फिर मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ।